आज तारीक हो चुकी अठारा अगस्ट आज एक बार फिर साइपिल को लेकर सबेपिल टीमों को लेकर किरकेटी जगत को लेकर कुल आठ बड़ी खबरें और आठ बड़े अपडेट्स निकल कराएं मैं इस वीडियो में आपके साथ डिसक्रस करूँगा आपको सबी आठ मैं बतताँगा तो कुल मिलाकर काफी इंट्रस्टिंग काफी मोटेंट ये वीडियो होगी तो आप इस वीडियो को अंतग जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले अगर आप भी ये किरकेट के बड़े फैन तो हमारी इस वीडियो लाइकर के चैनल को सब्सक्राइब अब हम बात करते हैं यहाँ पर सभी आटो बड़ी ख़बरों की तो जो सबसे पहले बड़ी ख़बर निकल करा थी होती है लकनुस उपर जाइंट्स की तरप से दरसल लकनुकी टीम ने अब यहाँ पर एक यहाँ पर नए कोच की अब लकनुकी टीम में एंट्रिवी जो कि 2019 की वर्ल्ड कप तक भारती टीम की सेलेक्ट थे वो यहाँ पर स्टेटिजी की यहाँ पर कोच के रूप में अब लकनुकी टीम में आचुके दरसल आई पिल में पहली बार किसी टीम ने यहाँ पर स्टेटिजी कोच यहाँ पर यूज किया इस ते पहला कि मुंबई ने भी 2008 में इस परकार का यहाँ पर कोच का यहाँ पर प्रियो किया था उस साल मुंबई की टीम प्लियोप्स में भी कौलिफाइन नहीं कर पाई थी लंबे समय बाद लगबग 15-16 साल के बाद अब लकनुकी टीम ने यहाँ पर स्टेटिजी कोच यहाँ पर नियूक किया MSK पर साथ लकनुकी यहाँ पर नये यहाँ पर अब स्टेटिजी कोच बने जापर इस टीम के लिए हेड कोच की रूप में तो इस साल यहाँ पर जस्तिन लेंगर के इंटरी इसके साथ गोतम गंबीर इस टीम के हालफलाल मेंटोर है इसके साथ ही मौरने मोल कर दे टेलिग्राम चैनल को फटाबर जोइन कर लेकर टेलिग्राम पर हमने दो पेर दो तीन बजे यह कंफर्म कर दिया था कि MSK पर साथ यहाँ पर लखनौ में इंटरूँच चुके तो इस परकार की सारी ख़बर सबसे वहले हमारे टेलिग्राम चैनल पर हम अपडेट कर दे त अब इसक्वेड आजए तो काफी कंसमें बचा और यह पर इसक्वेड को लेकरे ख़बर आरहे है कि केल रहा हुले अपना फिटनस टेस्ट पास कर चुके तो इनका इसक्वेड में आना इसके साथ ही स्रेश एयर ने अप तक अपनी फिटनस यहाँ पर कंप्लिक नहीं कर य कुल मिला करें यह फिट डिकलेर नहीं हो तो शाहिद यहाँ पर स्रेश आयर है अब इसक्वेड में आप मिस करते हैं के वही केल रहा हुले अजकल में यहाँ पर स्कुएड आ जाएग हमारे टेलिग्राम चैनल पर हम सबसे पहले अपड़ेट करें तो आप टेलिग्राम च हबर की तो तीसरी बड़ी ख़़र निकल कराते वाती है मुंबाई नियांस के तरप से दरासल मुंबाई की टीम के लिए बुरी ख़़बर है मुंबाई की टीम ने जोफर आरचयर पर काफे अधिक इन्वेस्ट किया था मुंबाई को ये तो ट्रस्टा कि डोजार के IPL में ये पूरा IPL खेलेंगे लेकिन 2023 के IPL में केबल 3-4 मुकाबले खेल करें ये बार हो गये ति इसके बाद मुंबई की टीम को ट्रस्ट था कि यहापर वल्ड कॉप में कमबे कर लेंगे उसके बाद S820 लीग मुंबई की लीखेलेंगे उसके बाद IPL है मुंबई के लिखेलेंगे लेकिन अब तो यहापर आर्चर वल्ड कप के स्क्वेड में भी नहीं है वल्ड कप में केवली रिजर्व प्लियर में हलाकि रिजर्व प्लियर में भी नहीं है यहापर यह तीम में यहापर टीम के साथ ट्रेवल करेंगे अगर यह आपर यह अपने आपको फिट मैसूस करते हैं तो वर्ल्ड कप में शायद यह एक अदा मुकाबला खेल जाए अधरोइस जोफर आर्चर एक भी मुकाबला नहीं खेलेंगे तो कुल मिला करें अब मुंबई की टीम को ना चाक कर भी इनको रिलिस करना होगा शायद यह आपर मेच फिट ना हो पाई इस साल भी मुंबई के लिए अब शायद तीन चार पाच मुकाबले से ज्यादे मुकाबले ना खेल पाई इवन यह आपर भूमरा भूमरा आज की तारीक में फिट हो चुके लेकिन आर्चर अभी तक भी फिट नहीं हुए है आप कमेंट क करने को देखी तरक चैस्तान की टीम भी पाडीकल को रिलीस करीये तो यहापर चैन्नही टीम इंको ट्रेड करने को देख रही इसके साह दू चैन्नहीं की टीम अब हम बात करते हैं यहाँ पर पाचवी बड़ी ख़बर की तो पाचवी बड़ी ख़बर निकल कराते हैं आरसीवी की तरप से तरह सल आरसीबी की टीम को लेकर अब यहाँ पर कॉलकता की टीम ने मेंटोर बनने की याँ फेरेड कोच बनने की मांगरी ती इनको यहाँ पर अपर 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 अपरोच कहा था लेकिन डीवी ख़बर नहीं सीथा के दिया है कि आरसीबी को छोड़ कर कि किसी भी टीम का भाग नहीं बनना चाहिएगा आईटल 2014 के एडिशन में अब यह आरसीबी में कमबे करें तो मेंटोर के तोर पर या फिर बलने बाजी सलाकार कोच के रूप में अब यह कमबे करेंगा आप कमेंट करें बहुते हैं आप डिविलियर्स को दोबारा सा का मुकाबला दो सिप्टेमबर को हम श्रलंका में देखने को मिलें का जो कि दो फैर ड्ही बजी शुरू होगा इस मुकाबले का अब स्टार स्वाट्स ने पोस्टर रिलीस करते हैं आप अपनी स्क्रीन पर या पर पोस्टर देख पारेंगे इवन इस मुकाबले की कब की आप वेबसाइट पर जा करें अप टिकेट बुक कर सकते हो तो कुल में लाकर भारत पाकिस्तान के मुकाबले में अब किवल दो सब्ते का समय बाच आप कमेंट करें कि बती आप अप एशा कब के लिए आखिर एक्साइटेड हो या फिर नहीं अब हम बात करते हैं य आप खिर फिर नहीं बाचे आप अप कमेंट जरूर करें अब हम बात करते हैं यहाँ पर आट यो राकरी बड़ी कब्र तो आठीक राकरी बड़ी खवार निकल गर आती होती है लजनाओ के नए हेटकोच यहापर जस्टिन लेंगर की तरब से तरसल लजनाओ के नए हेटको जस्टिन लेंगर ने यह क Baptist साथ ही नए कफथा नापर लगनों की टीम ने सारे डिसिजेन बना लिए और है लेकिन mentally इन्हों ने अपने नए कप्तान की तैयरिया कर लिए नए कप्तान को यहापर यह टीम तो almost finalize कर चुकि फिस आप comment करें बती ही आपके according करें इसके साथ ही हमारी इस वीडियो कर लाइक और चैनल को जुरूर करें सब्सक्राइब